पहले चरण के चुनाव में सबसे ज्यादा उम्मीदवार मैदान में इस वक्त तक दिखाई दे रहे हैं। चार लोकसभा सीट पर चुनाव होने जा रहे हैं और इसमें अड़तीस उम्मीदवार मैदान में सीधे तौर पे हैं। दोनों महत्वपूर्ण गठबंधन को छोड़कर सबसे ज़्यादा निर्दलीय और राज्य के अंदर जो दूसरी पार्टियां हैं उनके उम्मीदवार मैदान में हैं। आपको बताएं कि लोकसभा चुनाव में पहले चरण को वोटिंग 19 अप्रैल को होनी है और 19 अप्रैल के लिए चार लोकसभा सीट पर दोनों ही मजबूत जो गठबंधन है, एनडीए और महागठबंधन, इनके आठ उम्मीदवार हैं। हर लोकसभा सीट पर दो उम्मीदवार, एक एनडीए गठबंधन के, दूसरा महागठबंधन के। लेकिन इनके अलावा जहां अड़तीस उम्मीदवार यानी कि 30 ऐसे भी कैंडिडेट मैदान में हैं जो इन आठ उम्मीदवारों के सामने चुनौती बनने के लिए बेकरार हैं। लोकसभा चुनाव में सबसे ज़्यादा अब तक पहले चरण के नामांकन की जो प्रक्रिया और चुनाव की प्रक्रिया हो रही है उसमें अड़तीस उम्मीदवार हैं। आठ उम्मीदवारों को छोड़ दे तो तीस ऐसे उम्मीदवार हैं जो किसी बड़े दल से नहीं है, या वो तो निर्दल हैं या फिर बिहार की या देश की जो दूसरी पार्टियां हैं जिनका बिहार में बहुत ज़्यादा बोलबाल नहीं है, उन पार्टियों से वो ताल्लुक़ रखते हैं। इसमें इलेक्शन कमीशन ने सभी लोकसभा चुनाव के प्रत्याशियों का लगभग लगभग चुनाव निशान भी फाइनल कर दिया है। आपको बता दें कि 19 अप्रैल को जो मतदान होना है उसके लिए नाम वापसी की अंतिम तारीख मंगलवार को ही थी, जो खत्म हो गई। उसके बाद गया सुरक्षित सीट से एक प्रत्याशी ने अपना नाम वापस ले लिया। नवादा को छोड़ सभी सीटों के प्रत्याशियों को चुनाव का जो सिंबल है वो भी कल शाम तक दिया जा चुका है। नवादा को जो है वो आज सिंबल दे दिया जाएगा। फिलहाल गया से चौदह प्रत्याशी मैदान में हैं, जबकि नवादा से आठ प्रत्याशी, औरंगाबाद से नौ प्रत्याशी और जमुई से सात प्रत्याशी मैदान में हैं। आपको बता दें कि गया में जो सुरक्षित लोकसभा की सीट है वहां एनडीए के जीतन मांझी और महागठबंधन के कुमार सर्वजीत मैदान में हैं। उसके बाद Bahujan Samaj party, the national road map party of India, Loktantrik Samajwadi party, Bharatiya Lok Chetna party, Rashtriya Jan Sambhavna party, फिर निर्दलीय निर्दलीय निर्दलीय। तो इस तरीके से जो उम्मीदवार हैं वो मैदान में उतर चुके हैं। तो दो महत्वपूर्ण उम्मीदवारों को छोड़कर बाकी जितने उम्मीदवार हैं इन सभी लोगों की संख्या कुल चौदह है। यानी गया में बारह ऐसे उम्मीदवार हैं जो एनडीए और महागठबंधन के उम्मीदवार की मुश्किल बढ़ा सकते हैं।
नवादा लोकसभा सीट पर भी कमोबेश यही तस्वीर निकल के सामने आ रही है। आठ उम्मीदवार मैदान में है। इसमें विवेक ठाकुर भारतीय जनता पार्टी यानी एनडीए के उम्मीदवार हैं और श्रवण कुमार महागठबंधन यानी कि राजद के उम्मीदवार हैं। इसके अलावा अन्य राजनीतिक दलों के कई जो उम्मीदवार हैं वो मैदान में हैं। साथ ही साथ जो निर्दलीय हैं वो भी इस बीच चुनावी मैदान में अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। औरंगाबाद लोकसभा से नौ प्रत्याशी, जिसमें भाजपा और राजद के उम्मीदवारों को छोड़ दे तो यहाँ भी जो उम्मीदवार हैं वो ज़्यादातर निर्दल या फिर किसी अन्य राजनीतिक दल से हैं। जमुई से राष्ट्रीय जनता दल और लोजपा रामविलास पासवान की पार्टी को छोड़ दे जो एनडीए के उम्मीदवार हैं, इनके अलावा जो है वो सात जो उम्मीदवार हैं कुल जमुई में, उनमें से पांच फिर निर्दलीय या फिर जो दूसरी राजनीतिक दल है, जो बिहार की या देश के अंदर जो ऐसी राजनीतिक दल जिसकी बहुत चर्चा नहीं होता है या बिहार में उनकी बहुत राजनीतिक जमीन नहीं है, उनके उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतरे हुए हैं। तो लोकसभा चुनाव के पहले चरण के नाम वापसी के अंतिम तारीख, अंतिम दिन के बाद अड़तीस उम्मीदवार मैदान में दिखाई पड़ रहे हैं।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.